इंडियन सिनेमा में 1947 की सिग्निफिकेंस क्या है? Overall review of film Natak 1947। 1947 एक इम्पॉर्टेंट साल इंडिया के लिए, फर्स्टली क्योंकि हमें ब्रिटिशर्स से आज़ादी मिली, तो इसी के साथ ही ये साल इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के लिए भी मोमेंटस था। उस समय भी सिनेमा काफ़ी वाइब्रेंट हुआ करता था और एनुअली करीब 200 फिल्में बना करती थी। अब इस फिल्म ईयर को इंडस्ट्री के पर्सपेक्टिव से हम दो पार्ट्स में बांट कर देख सकते हैं। 15 अगस्त 1947 से पहले का पीरियड और इसके बाद वाला पीरियड। इंडिपेंडेंस और पार्टीशन से पहले well known Bombay film industry Lahore film industry से लिंक थी। लाहौर के कई प्रोमिनेंट फिल्म मेकर्स और म्यूजिशियंस उस समय बॉम्बे इंडस्ट्री में काम करने के लिए माइग्रेट हो गए थे, जिनमें से actor singer Kundanlal Sehgal, Prithviraj Kapoor, Dilip Kumar and Dev Anand, Mohammad Rafi, Noor Jahan कुछ एक नाम है। और इस 1947 फेज़ में बॉम्बे सिनेमा ऑलरेडी टैलेंट से रिच था और कुछ बेहतरीन कलाकार जैसे खुर्शीद बानो, मोतीलाल, मुमताज़ शांति, नरगिस इंडस्ट्री में अमेजिंग काम कर रहे थे। और उनके साथ ही लाहौर के कलाकारों का इंडस्ट्री में जुड़ से जाना उस साल एक बहुत ही बड़ी खबर थी। और दूसरा पार्ट था आफ्टर पार्टीशन, जब कुछ एक कलाकार वापस पाकिस्तान माइग्रेट हो गए और इसमें एक मेन नाम है एक्टर सिंगर नूरजहां का। पर पार्टीशन की वजह से हुई उथल पुथल और वायलेंस से बॉम्बे सिनेमा पर कोई खास फर्क नहीं पड़ा। यहाँ तक कि जो आर्टिस्ट वापस पाकिस्तान माइग्रेट हो गए उनकी जगह लेने के लिए और भी यंग आर्टिस्ट इंडस्ट्री में आ गए। एग्जाम्पल के तौर पे नूरजहां की जगह ली लेजेंडरी सिंगर लता मंगेशकर ने और अगले कई दशक तक राज किया। उस समय के सिनेमा की खास बात ये थी कि हर एक एक्टर और परफॉर्मर अपनी एक अलग स्पेशलिटी से उस दौर की कंडीशंस को रिफ्लेक्ट करता था। और आज हम 1947 साल में पार्टीशन से पहले की फिल्म नाटक का रिव्यू करेंगे। शुरू करते हैं फिल्म का पोस्टर से, जिसमें हमें लीड एक्टर सुरैया दिख रही है और सर पे मटका उठा के खड़ी है। उस समय के पोस्टर्स प्रिंटेड तो होते थे, पर उन्हें देखकर लगता था कि ये ऑयल पेस्टल या ऑयल पेंट से बनाए गए हैं। और नाटक का पोस्टर भी ऐसे ही ऑयल पेस्टल्स के वाइब्रेंट कलर से अट्रैक्टिव लगते हैं। अब बात कर लेते हैं फिल्म के कास्ट और प्लॉट की, जिसमें लीड रोल में नजर आते हैं सुरैया, Sheyam Kumar, प्रतिमा देवी, राम और डायरेक्टर थे S U Sunny. फिल्म की स्टोरी यानी Sheyam Kumar से शुरू होती है, जो कि महाराज प्रताप सिंह के बेहतर हैं और कॉलेज में पढ़ते हुए उन्हें गांव की लड़की राधा यानी सुरैया से प्यार हो जाता है। पर अपने पिता को बताए बिना अशोक राधा से शादी कर लेता है उसकी माँ और एक लड़के स्वरूपी के सामने, बिना ये जाने कि स्वरूपी भी राधा से शादी करने के लिए सपने बिठा के रखा था।
पर सरूपी करे भी तो क्या, इसलिए वो चुप रहना ही बेहतर समझता है। पर सडनली इस वजह से अशोक को उसके पिता महल से निकाल देते हैं और दूसरी लड़की शोभा से शादी करवा देते हैं। इसकी इन्फॉर्मेशन अशोक राधा को नहीं देता, इसलिए राधा अकेली पड़ जाती है। इसी बीच राधा की माँ मर जाती है और पंडित की एडवाइस से वो अशोक को ढूंढने में लग जाती है। उधर अशोक राधा को चिट्ठी लिखता है, पर सरूपी ने उस तक चिट्ठी पहुंचने ही नहीं दी। अब भाई साहब को पढ़ना तो आता नहीं था तो उन्होंने वो जला दी। पर खैर टाइम बीता और राधा को शोभा के घर में मेड की नौकरी मिल गई। वहाँ उसने अशोक और शोभा की फ़ोटो देखने के बाद बिना बताए पिछले दरवाजे से खिसकने का फैसला लिया। भागने के बाद राधा के पास पैसे ना होने से उसे भीख मांगनी पड़ती और तभी सरूपी को वो मिल जाती है जो उसे अपने हाथ ले जाता है। इवेंचुअली राधा को थिएटर कंपनी में काम मिल जाता है और सून वो एक स्टार बन जाती है। फिर एक दिन अशोक उस शो को देखने आता है और वहाँ राधा को पहचान लेता है और मिलने के बाद वो फिर कभी जुदा नहीं होते। इस फिल्म में कुछ बेहतरीन गाने भी थे जिन्हें उस समय की मलिकाए तरन्नुम यानी suraiya ने गाया था। ऑल्सो suraiya उस समय की हाईएस्ट पेड एक्ट्रेस भी थी। अब ये तो रही इंडिपेंडेंस से पहले की बात, लेकिन अगली बार हम बात करेंगे पार्टीशन के बाद की फिल्म्स की और जानेंगे क्या हाल था उस समय बॉम्बे सिनेमा इंडस्ट्री का। ये लिखी है Pankaj ने और इसे रिसाइट किया है Prisha ने। धन्यवाद।